सभी दर्शकों को सबसे पहले कोरोना प्रणाम नमस्ते करता हूं। और आज हम सभी महामारी कोरोना जो पूरे विश्व में इस समय अपने पांव जमाने का प्रयास कर रही है और इससे सभी मनुष्य प्रभावित हो रहे हैं और ये रोग इस समय इस प्रकार से अपना प्रभाव दिखा रहा है कि इससे बच्चा हो, युवा हो या वृद्ध हो, सभी प्रभावित होने लगे हैं। ऐसे में सावधानी ही एक सबसे बड़ा उपाय है, बचाव में ही बचाव है। ध्यान रखने की आवश्यकता है कि बचो, बचाओ, पालन करो, पालन कराओ, खुद समझें, दूसरों को समझाएं। इसी आधार पर आज हम इससे बच सकते हैं। लेकिन हम सभी के लिए आवश्यक है जो विशेषज्ञ हैं उन सब की हम लोग राय ले सकें। तो इस समय हमारे साथ करुणा सिंधु हॉस्पिटल आनंद धाम से तीन सुयोग्य डॉक्टर हमारे पास में हैं। डॉक्टर मनोज बिरला हमारे सामने हैं, बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। डॉक्टर नीरज और तीसरे डॉक्टर हमारे यूके विमल साहब। विमल साहब हमारे बहुत ही सीनियर डॉक्टर हैं और इन तीनों से सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये बीमारी क्या है, बचाव कैसे कर सकते हैं, अपने इम्यून सिस्टम को कैसे ठीक कर सकते हैं, अपने परिवार में किन किन बातों का ध्यान हम रख सकते हैं। क्योंकि ये देखने वाली बात है कि ये चोर सिपाही वाला गेम है कि आपको सिपाही बनना पड़ेगा और चोर बनकर किसी के भी द्वार पर और किसी भी व्यक्ति के शरीर में किसी न किसी माध्यम से ये प्रवेश करने के लिए तत्पर है। तो सबसे पहले मैं डॉक्टर मनोज बिरला से जानना चाहता हूं कि वो हमें क्या राय देना चाहते हैं।
मैं इस वक्त अपने दर्शकों को ये बताना चाहता हूँ कि कोरोना वायरस से बचाव करने के लिए हमें क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए, ख़ास तौर से अपने घर में और घर के बाहर जब भी हम जाते हैं।
क्या इसमें
और घर में सावधानी बरतने के लिए हम जब भी घर के अंदर प्रवेश करें, ख़ास तौर से जो स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित लोग हैं वो घर आकर सबसे पहले अपने वस्त्र उतार कर बदलें और उनको अपने बेडरूम में या अन्य रूम में न ले जाएं, और जहाँ तक हो सके अपने वस्त्र अलग से धुलवाएं, साफ़ करें, ताकि बीमारी फैलने का खतरा कम से कम हो। दूसरे, घर को सैनिटाइज़ भी करना चाहिए। सैनिटाइज़ करने के लिए जो बाज़ार से सैनिटाइज़र हैं उनका मिलना मुश्किल होता है, तो घर पे होम सैनिटाइज़र बनाई जा सकती है। उसके लिए एक तो हम कार्बोलिक एसिड का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक हिस्सा कार्बोलिक एसिड और 3 हिस्से पानी, इनको मिलाकर हैंड सैनिटाइज़र बनाया जा सकता है। इसको हम स्प्रे भी कर सकते हैं और पोंछे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरे घर का पोंछा लगाएं दिन में 2 बार, और ख़ास तौर से बाथरूम, क्योंकि बाथरूम एक ऐसी जगह है जहाँ पर संक्रमण होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। तो ख़ास तौर से टॉयलेट सीट, उनके हैंडल, नल, वॉश बेसिन, दरवाजे की कुंडी, हैंडल, ये चीज़ें सबसे ज़्यादा प्रयोग में आती हैं। तो इनको कम से कम दिन में 2 बार सैनिटाइज़ करना ज़रूरी है। या हम सोडियम हाइपोक्लोराइड का सॉल्यूशन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए एक हिस्सा सोडियम हाइपोक्लोराइड और 4 हिस्से पानी मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। और घर में अगर कोई वृद्ध व्यक्ति है या छोटे बच्चे हैं, उनका ख़ास तौर से ध्यान रखना है। हम लोग आपस में एक दूसरे के झूठे बर्तनों का प्रयोग न करें। खाने के समय सब अपना ताज़ी स्वच्छ बना हुआ भोजन इस्तेमाल करें। जहाँ तक हो सात्विक आहार का प्रयोग करें, मांसाहार से बचें। और एक ख़ास चीज़, अगर हमें किसी को खांसी आ रही है तो कभी सीधे न खांसें, या तो टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें, नाक मुंह को इस तरह से ढक लें, और या अगर खांसी आती है तो या तो हाथ करके हाथ में खांसें या कपड़े ऊपर करके कपड़े के अंदर खांसें, ताकि कीटाणु जो है वो वातावरण में कम से कम फैले।
इस चीज़ के लिए एक बात आपसे मैं पूछना चाहता हूँ कि जैसे कुछ लोग अपने कपड़ों को ड्राई क्लीन कराते हैं, तो ड्राई क्लीन करके जब कपड़े आते हैं तो कोई ना कोई व्यक्ति तो उसको छुएगा, तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए कपड़े?
जी नहीं, ऐसी स्थिति में सबसे अच्छा तो महाराज जी ये रहता है कि ड्राई क्लीन करे हुए कपड़ों को अगर हम 2 घंटे के लिए धूप में टांग सकें खुले में, तो धूप लग के वायरस नष्ट होने की संभावना काफ़ी रहती है।
अच्छा, लेकिन जैसे ये कहा जाता है कि ये वायरस जो है अगर किसी पेपर पर लगा हुआ हो तो वहाँ भी इसको जो है 3 दिन लग जाते हैं कि ये लगा रह जाता है।
हाँ, प्लास्टिक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा समय तक ज़िंदा रहता है।
हाँ हाँ।
स्टील की जैसे जो भी वस्तुएं हैं, दरवाजे की कुंडी, चटकनी, इनके ऊपर ये 8 से 10 घंटे तक ज़िंदा रह सकता है। वस्त्रों के ऊपर अक्सर 3-4 घंटे में ही इसकी लाइफ समाप्त हो जाती है।
लेकिन जैसे आप कह रहे हैं कि अगर धूप में कपड़ों को सुखा दें, उसके बाद स्वयं उसको प्रेस करके और फिर कपड़ों को मतलब दोबारा से प्रेस करके और फिर अपने हाथों को साफ करके यदि उसका प्रयोग किया जाए तो बचाव हो सकता है।
जी जी हाँ, ये बेहतर तरीका है बचाव का काफ़ी। और इसके लिए हमें अपने बचाव के लिए एक काम ये भी कर सकते हैं कि हम दिन में 2 बार स्टीम लिया करें, भाप का प्रयोग।
अच्छा,
तो वो जो फेशियल स्टीमर आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इस रोग का संक्रमण हमारे श्वसन तंत्र पर, नाक पर, आँखों के ऊपर या मुंह के ऊपर, इनके द्वारा ये प्रविष्ट होता है शरीर में।
डॉक्टर विमल, आप एक चीज़ हमें बताइए कि ये रोग आता कैसे है और इसके लिए जो है कोई दवाई तो इस समय है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप डॉक्टरी हिसाब से कोई सुझाव देना चाहें तो क्या सुझाव देना चाहेंगे?
जी, ये सबसे पहले मैं ये बताऊं, कोरोना वायरस एक विषाणु ग्रुप का इन्फेक्टिव एजेंट है जो मेनली हमारे श्वसन तंत्र को अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। और ये चीन के वुहान प्रांत से शुरू हुआ। शुरुआत में तो ये जानवर से मनुष्य में आया, लेकिन अब इसका ट्रांसमिशन मनुष्य से मनुष्य में होने लगा है। और इसके ट्रांसमिशन का जो तरीका है वो है मेनली एक एरोसॉल कहते हैं और एक ड्रॉपलेट्स कहते हैं। मतलब हम जब खांसते हैं या हम छींकते हैं तो जो छोटे बूंदे निकलती हैं हमारे मुंह से, नाक से, उसमें विषाणु रहते हैं। वो विषाणु डायरेक्ट आपके सामने वाले के नाक में, मुंह में प्रविष्ट हो सकते हैं या किसी वस्तु पे जाके स्थित हो जाते हैं। फिर जब दूसरा कोई व्यक्ति उस वस्तु को स्पर्श करे तो वो व्यक्ति भी संक्रमित हो जाता है, उसके हाथ संक्रमित होते हैं। फिर उन हाथों को जब वो अपने मुंह से, नाक से या आंख से स्पर्श कराएगा तब उसके शरीर में उस विषाणु का प्रवेश होगा। तो ये तरीका है इसके संक्रमण के फैलने का। अब हम लोग देखें कि अगर ये आता है शरीर में, बचाव के उपाय जैसे सर ने बताया, महाराज श्री बता रहे हैं, अगर आता है शरीर में तो हमें क्या लक्षण दिखेंगे? कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के लक्षण शुरुआत में जो सिंपल खांसी जुकाम जैसे ही हो सकते हैं।
हाँ।
शरीर में टूटन, जुकाम आना, खांसी आना, गले में खराश होना, सिर दर्द होना, बुखार होना, ये शुरुआती लक्षण हैं। नॉर्मली जो वायरस शरीर में प्रविष्ट होता है उससे 2 हफ्ते तक इस इन्फेक्शन के लक्षण प्रकट होने की संभावना रहती है, जिसको हम लोग टेक्निकल भाषा में इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। और एक ये मीडियन इंक्यूबेशन पीरियड के दौरान आदमी इस वायरस को दूसरे को फैला सकता है। तो ये माना गया है कि जब इसका वायरस शरीर में प्रविष्ट हो उससे 2 हफ्ते तक उस आदमी के द्वारा दूसरों में संक्रमण फैलने की संभावना रहती है। सिम्टम्स, जो लक्षण इसके हैं, जैसा मैंने बताया, शुरुआती लक्षण कोल्ड, कॉमन कोल्ड जैसे होंगे। जब ये थोड़ा बढ़ेगा तो सांस की दिक्कत आएगी, क्योंकि ये प्राइमरीली मेनली श्वसन तंत्र की बीमारी है। सांस की दिक्कत जब आने लगेगी तब हम इसको थोड़ी गंभीर कैटेगरी में मानते हैं। और फिर मरीज़ का जो जांच पड़ताल है, वायरस का डिटेक्शन का एक तरीका है जो गले से, नाक से स्वाब लेके उसकी जांच की जाती है और कंफर्म किया जाता है। जो जांच का तरीका है, सरकार ने डिजिग्नेटेड सेंटर्स बना रखे हैं, उनमें स्पेसिमेंट्स भेज के जांच करते हैं और कुछ क्राइटेरियाज बनाए गए हैं। जैसे व्यक्ति अगर किसी इन्फेक्टेड आदमी से या किसी सस्पेक्ट जिसमें सस्पिशन हो कोरोना का, या कोई ऐसे जगह से एक्सपोज हुआ किसी शहर से जहाँ पे कोरोना फैला हुआ है, तब इन लक्षणों के साथ उस व्यक्ति की जांच की जाएगी और उस जांच में डिक्लेयर होगा कि उसको कोरोना अफेक्टेड है या नहीं है। सारे सस्पेक्ट्स और सभी अफेक्टेड लोगों का जो मेन उपाय है वो है उनका आइसोलेशन, मतलब उनको अलग करना। अलग करने से कम्युनिटी का बचाव होगा, बाकी लोगों में उस रोग के प्रसार होने की संभावना कम से कम हो जाएगी। और जो इलाज की जहाँ तक बात है, तो इस वायरस के लिए कोई स्पेसिफिक एंटीवायरल दवाई अभी तक यूनिवर्सली अप्रूव्ड नहीं है। कुछ दवाइयों पे छोटा मोटा काम हुआ है, वो अभी इतनी पूरी तरह से पूरी तौर पे स्थापित नहीं हुई है। इसलिए सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट, मतलब जुकाम का इलाज, बुखार के लिए बुखार कम करने की दवाइयाँ, सांस की दिक्कत हो गई तो सांस के मशीन के साथ या बिना मशीन की दवाइयों से सांस के सिस्टम को सपोर्ट करता। ये सिर्फ सपोर्टिव ट्रीटमेंट है हमारे पास, इसका डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है।
वैसे एक बात है डॉक्टर साहब, जो आप बता रहे थे, बचाव करना है और सबको ध्यान रखना ही है, लेकिन जैसे आपने बताया कि चीन से चलकर ये फैलता हुआ और अलग अलग देशों में जा रहा है, तो एक स्थिति तो थी कि वहाँ से वो लोग जैसे चाइना वाले रोक रहे थे, वो नहीं रोक पाए या जितना रोक पाए, उसके बाद में फिर वो अलग अलग देशों में व्यक्तियों के द्वारा चला गया और उस प्रसारित होने के बाद भारत में भी जो लोग आए वो भी इसको कैरी करके आ गए।
जी। प्रसारित हुआ सर।
अब उन लोगों के जरिए से वो और जगह ना फैले, गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से बहुत कोशिश कर रही है कि उसको वहीं का वहीं रोका जाए, लोगों को रोका जाए, उन्हें वहाँ से संभाल लिया जाए, क्योंकि इसको ये भस्मासुर की तरह है, जिस पर हाथ रखेगा तो उसको तो ये प्रभावित करेगा ही करेगा।
जी।
तो उस स्थिति में जैसे जैसे ये फैलता जा रहा है, गवर्नमेंट अपनी जगह लोगों को वहाँ रोक रही है। अब दूसरा चरण आता है कि क्राउड से, भीड़ से, लोगों से लोगों में ना फैल जाए, उसके लिए गवर्नमेंट अब सलाह दे रही है कि आप लोग भीड़ में ना जाइए, आप कोई चीज़ मार्केट में लेने के लिए जाएंगे, बस में बैठेंगे, कैसे आप अपने आप को ध्यान रखेंगे।
सर।
तो उसमें आप क्या सुझाव देते हैं कि क्या ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि व्यक्ति अपने आप को कितनी देर तक बैठा सकता है घर में, बाहर तो निकलना ही पड़ेगा।
हाँ सर, यहीं पे कम्युनिटी स्प्रेड जिसको कहते हैं, मतलब एक व्यक्ति से पूरे कम्युनिटी में जो प्रसार का प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है, उसको हमें रोकना है, ब्लॉक करना है। अगर हम उस प्रोसेस को ब्लॉक कर देते हैं तो फर्दर प्रसार वो नहीं होगा। इसके लिए जो आइसोलेशन है वो home quarantine, personal isolation, social isolation, social distancing, ये सारे टर्म्स आप आजकल न्यूज़ में भी सुनते होंगे, अखबारों में भी पढ़ते होंगे। ये सारे उपाय हैं जिनके सहारे हम लोग इस बीमारी को, अगर आप सस्पेक्ट हैं भी या आपको अगर संक्रमण हो भी गया तो हमारी ये मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम इस बीमारी को अब दूसरे लोगों को ना होने दें। खुद को आपको आइसोलेट करना है और अगर बाहर कहीं जाते हैं तो प्रॉपर उसकी जो एक रिकमेंडेड गाइडलाइंस है उसको फॉलो करना है। जैसे
बिल्कुल ठीक बात आप कह रहे हैं, लेकिन फिर भी व्यक्ति बाहर तो जाएगा, सामान खरीदेगा, खाने पीने की चीज़ें लेकर आएगा।
सर, हाँ जी, हाँ जी, तो उसके लिए ये बताया गया है सर कि एक तो बहुत ज़रूरी है तब बाहर जाएं अगर आप सस्पेक्ट हैं और आपको कुछ उपाय मेंटेन करने हैं, जैसे मास्क लगाना। मास्क के बारे में एक बार बताऊं कि मास्क जो बीमार है या सस्पेक्टेड है, जिसमें संक्रमण हो गया या संक्रमण होने की संभावना है, उनके लिए सबसे ज़रूरी है, ताकि वो अपने वायरस को, ड्रॉपलेट्स को दूसरों तक ना पहुंचा दें। तो मास्क लगाएं, किसी चीज़ को जैसे तैसे स्पर्श ना करें, अपने हाथों को जेब में रखें, हाथों को बांध के रखें, दूरी बनाएं लोगों से। हमारे डॉक्टर नीरज ये सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में बताएंगे आपको, ये कितना ज़रूरी हो गया है आजकल।
हाँ, लेकिन एक बात ज़रूर है, जैसे अभी आंकड़े आ रहे हैं कि इटली में 500 लोग एक ही दिन में मर गए, क्योंकि वो प्रभाव आते आते उस जगह पहुंच गया कि व्यक्तियों की मृत्यु हो गई।
जी।
अब सवाल ये आता है कि व्यक्ति को, जैसे कह रहे हैं कि 60 वर्ष की आयु के जितने भी लोग हैं उनको अधिकांश रूप से इसका खतरा है, बच्चों को भी बचना चाहिए। तो क्या कोई इम्यून सिस्टम की भी प्रतिरोधक क्षमता, रोग प्रतिरोधक क्षमता शरीर में बना ली जाए और तब ये शरीर में आए तो उस समय इसका प्रभाव होता है, या ये लग गया तो अपना काम करेगा? डॉक्टर नीरज, आप कुछ बताएंगे इस बारे में?
महाराज जी, ये एक स्टडी जब आई है, इसमें एक तो आइसोलेशन जब भी हुआ है तो इसकी रोकथाम बहुत कारगर तरीके से हुई है।
हम्म
जहाँ से ये शुरू हुआ वुहान में, जब तक ये कंट्रोल में नहीं आया, बढ़ता रहा बढ़ता रहा।
हम्म।
जब आइसोलेशन उन्होंने टेक्निक अपनी आइसोलेशन शुरू किया अपने सारी पॉपुलेशन का, तो वहाँ पे जो इसकी ग्रोथ थी वो 40% नीचे आई महाराज जी।
अच्छा।
पर कई कंट्रीज़ ऐसे थे जो इसका पालन नहीं कर पाए, जैसे इटली था, स्पेन था।
हाँ हाँ।
उन्होंने यूरोपियन देशों ने इस चीज़ का पालन नहीं करा, जिसकी वजह से आइसोलेशन, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं किया और वो बढ़ता रहा।
चाइना से बहुत ही सटा हुआ देश ताइवान है महाराज जी, उन्होंने इस चीज़ पे बहुत ध्यान दिया और वहाँ पे मात्र 7 लगने के कारण सिर्फ 50 केसेस आए हैं। उन्होंने इस चीज़ का बहुत ध्यान दिया। सिंगापुर ने बहुत अच्छा कंट्रोल किया, एशियन कंट्रीज़ ने ज़्यादा अच्छा कंट्रोल किया महाराज जी। सिंगापुर हो गया, हांगकांग हो गया, ताइवान हो गया, बट यूरोपियन देशों ने कंट्रोल नहीं कर पाए, जिसकी वजह से ये एकदम ऐसे फैल गया वहाँ पे। एक तो आइसोलेशन और सोशल डिस्टेंसिंग जैसे है, अगर हम बाहर जाते भी हैं तो कम से कम 1 मीटर का फासला ज़रूर होना चाहिए, बातचीत करने में 3 फीट का ज़रूर होना चाहिए। थोड़ा ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है। जैसा डॉक्टर साहब ने बोला, अगर सिम्टम्स हैं तो बेटर है कि वो घर पे रहा जाए, एक रूम यूज़ करें और एक बाथरूम यूज़ करें। बाहर निकलने में ये प्रॉब्लम रहती रहती है, थोड़ा ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। घर पे रहना, जैसे महाराज जी आपने बताया, 14 दिन के लिए अगर घर में रहते हैं तो फिज़िकल एक्टिविटी होना बहुत ज़रूरी है। घर पे ही वॉकिंग करें, अगर आपका लॉन है तो ज़रूर 30 मिनट्स की वॉक करें। Meditation बहुत ज़रूरी है महाराज जी, प्राणायाम, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, सांस कैसे लेना वो बहुत ज़रूरी है अपना इम्यून सिस्टम ठीक करने के लिए। डाइट और सोना, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। हमारी बैलेंस डाइट होनी बहुत ज़रूरी है, न्यूट्रिएंट डाइट बहुत अच्छी ज़रूरी है, सोना 6 से 8 घंटे बहुत ज़रूरी है। इम्यून सिस्टम महाराज जी तभी ही अच्छा रहता है इसमें और कंट्रोल कर पाते हैं। धूप 10 से लेके आप 4 बजे तक अगर आप आधा घंटा धूप में भी जाते हैं तो बहुत अच्छा है। उससे आपकी जो विटामिन डी है वो बहुत आप प्राप्त करते हैं और आपका धीरे धीरे इम्यून सिस्टम बढ़ता है।
जैसे सब कह रहे हैं कि इस समय जो है विटामिन सी वाले पदार्थ जो है वो अधिक खाने चाहिए। डॉक्टर विमल, आप क्या कहते हैं?
सर, विटामिन सी वाले पदार्थ निश्चित रूप से इस बीमारी के रोकथाम में और इन्फेक्शन होने के बाद भी उसके सीवियरिटी को कम करने के लिए बहुत ही लाभदायक रहता है। इसलिए विटामिन सी के जो सोर्स हैं उनका यूज करना चाहिए।
हाँ, लेकिन एक बात और डॉक्टर बिरला, जैसे बहुत सारे लोग जो है वो ये भी कहते हैं कि ये जो वायरस आ रहा है किसी न किसी के संपर्क से ही आ रहा है, तो लोग जो है नोट लेते और देते भी हैं।
जी।
मतलब अगर कहीं से सामान खरीदा तो उसमें नोट तो लेंगे, और नोट प्यारे सबको लगते हैं, अपना रुपया पैसा लेंगे तो रुपया पैसा लेंगे और उसमें वो लगा रहा तो वो फिर आपके पॉकेट में आएगा ही, और फिर आएगा तो उसके बाद वो प्रभावित करेगा। तो क्या बचाव है?
नहीं, इसके लिए एक जहाँ तक हो सके अगर डिजिटल बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं कि कैश का लेन देन कम से कम करें, और अगर करना ही पड़ता है तो अगर हैंड ग्लव्स आप इस्तेमाल करके लाते हैं या देते हैं वो ठीक है, और इन ग्लव्स को या मास्क को एक बार इस्तेमाल करने के बाद सही तरीके से डिस्पोज भी करना बहुत ज़रूरी है।
हाँ हाँ।
तो उसके लिए कोई बंद डिब्बे में उनको डिस्पोज करना चाहिए, ये नहीं कि कहीं भी खुले में फेंक दें।
नहीं, जैसे मान लीजिए, क्योंकि हर कोई गरीब से गरीब आदमी भी हैं, बड़े भी हैं, लेना देना सबको पड़ेगा, तो क्या जैसे आपने अपना कैश गिना, गिनने के बाद फिर वो सैनिटाइजर लेकर के उससे आप अपने हाथों को साफ कर लेते हैं, तो उसके बाद जो है आप उस बचाव में आ जाएंगे, मतलब आपका बचाव हो जाएगा।
हाथों को साफ़ करें, साबुन पानी से अपने हाथ धोएं। जी हाँ, ऐसा तो संभव है ही।
तो ऐसा तो संभव है ना। लेकिन उसके बाद वो पैसे जो है आपने पॉकेट में रखे, फिर आपने निकालने पड़ेंगे, तो फिर हाथ में लगेगा, तो फिर हाथ धोने पड़ेंगे।
फिर सैनिटाइज़ करने पड़ेगा उसको।
हाँ,
तो अगर नोटों को भी सैनिटाइज़ किया जा सके, नकदी को, ये थोड़ा
इतना कहाँ कहाँ तक व्यक्ति करेगा। लेकिन एक बात जरूर है कि आपके पास अगर कोई एक लिफाफा है, आप अपना कैश गिनने के बाद उसमें रख लेते हैं और रखने के बाद उसे अपनी पॉकेट में रख लिया और आपने अपने हाथ साफ कर लिए, तो मुझे लगता है बचाव ज़्यादा अच्छा हो सकता है।
तो वो ज़्यादा उचित तरीका।
हाँ, लेकिन आप डॉक्टर नीरज और कुछ बता रहे थे कि खाने पीने में भी कुछ और विशेष चीज़ें ध्यान में रखी जा सकती हैं।
महाराज जी, हरी सब्जियां बहुत ज़रूरी हैं।
हाँ हाँ,
उसमें पालक है, ये सारी चीज़ें आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाती हैं। जैसे बताया महाराज जी, विटामिन सी, आयरन, हीमोग्लोबिन अगर कम है तो वो आपका इम्यून सिस्टम वीक करता है बहुत। तो हमको खासकर जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं, हाइपरटेंसिव पेशेंट्स हैं और प्रेग्नेंट वुमेन हैं, उनका ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है कि अपनी इम्यूनिटी को वो अच्छा रखें और अपनी दवाइयाँ जो भी हैं वो टाइम टाइम पे लें। दवाइयाँ मिस करेंगे तो इम्यून सिस्टम वीक होगा। तो इन तीन लोगों को बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। बाकी डाइट जो है, हरी सब्जियां जैसे पालक हो गई, ये लेने की बहुत ज़रूरत है आयरन बढ़ाने के लिए, हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और फिज़िकल एक्टिविटी तो मस्ट है महाराज जी घर पे, वो बहुत ज़रूरी है। और क्योंकि जितना हम बैठे रहेंगे तो उतना हमारी जो एक्टिविटी है वो अगर कंट्रोल अच्छी रहेगी तो ठीक रहेगा।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने कही है। लेकिन अब इसके साथ में एक बात और है कि जैसे मान लीजिए किसी को थोड़ी बहुत भी खांसी जुकाम है, तो खांसी जुकाम तो हर आदमी को हो ही जा सकता है, किसी न किसी कारण से हो सकता है। तो क्या ये सारी चीज़ों को हम ये मान लें कि ये सिम्टम्स जो है वो उस बीमारी के हैं?
नहीं सर, महाराज ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। आम जो दूसरे इन्फेक्टिव प्रोसेसेज हैं जैसे फ्लू का हम सीजनल फ्लू, मौसम के साथ एलर्जी वाले खांसी जुकाम, ये सब चीज़ें भी होती हैं। तो हर खांसी जुकाम का मरीज़ कोरोना वायरस से संक्रमित है या उसको संक्रमण की संभावना है, ऐसा बिल्कुल ही मानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन
हाँ, एक चीज़ और बताइए कि जैसे बहुत सारे लोग जो है वो भी हैं जो इससे प्रभावित हो गए, संक्रमित हो गए, संक्रमित हो गए तो एक केस ऐसा भी आया है कि वो इतना घबरा गया, उसने ऊपर जाकर छलांग लगा ली और उसको लगा होगा कि अब जीने की लगता है कि स्थिति है ही नहीं, तो तड़प कर मरने से अच्छा मैं अपने आप को ख़त्म कर लूँ। जबकि पूरी दुनिया भर में ये भी देखने में आया है कि जिनको ये रोग लगा है तो उनका इम्यून सिस्टम धीरे धीरे उस बीमारी से लड़ता भी रहा और बचाव भी हुआ।
जी।
तो आप क्या सलाह देना चाहेंगे? ऐसी स्थिति होती है, घबरा जाते हैं लोग।
हाँ, इसमें तो एक सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि घबराने की कोई बात नहीं है। मैं आपको आंकड़ों की बात बताऊं तो अभी तक जितने लोग इस बीमारी से संक्रमित हुए हैं उसमें से 80 से 85% लोगों में ये बीमारी बिल्कुल माइल्ड वैरायटी, मतलब कम नुकसान वाला हुआ और वो मरीज़ ठीक भी हो गए हैं। 15 से 20% लोगों में सांस की ज़्यादा दिक्कत हुई जिनको ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत पड़ी है, और जो मृत्यु दर का आंकड़ा है वो 3% से लेकर 6% अलग-अलग जगह पे आया है। तो इस बीमारी में बिल्कुल ही एकदम घबराने वाली बात तो नहीं है कि जिसको बीमारी हो गया उसके लिए कोई रास्ता नहीं बचा। ज़्यादातर लोग ठीक हो जाते हैं। हमारे हिंदुस्तान में भी कई सारे इन्फेक्टेड लोग ठीक हो चुके हैं।
जिनको मृत्यु हुई, क्या आप बता सकेंगे कि उनके क्या रीजन रहे होंगे?
हाँ सर, वो ऐसा देखा गया है कि ज़्यादातर लोगों में जिनकी मृत्यु हुई है उनमें कुछ ना कुछ लो इम्यूनिटी, जैसा डॉक्टर नीरज कह रहे थे कि उनमें बीमारी पहले से को एग्जिस्टिंग डिजीज़, दूसरी बीमारियां साथ में चल रही थी, जैसे डायबिटीज़, जैसे कोई स्टेरॉयड जैसी दवाइयों पे थे, जैसे पोस्ट ट्रांसप्लांट जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हो रखा है उनको स्टेरॉयड देते हैं, उनसे इम्यूनिटी कम हो जाती है। और जो उम्र का एक्सट्रीम है, सब कम उम्र वाले और ज़्यादा उम्र वाले, तो ज़्यादा उम्र वाले लोगों में इस वायरस का ज़्यादा सीवियरिटी देखा गया है। 60-65 से ऊपर वाले जो लोग हैं उन्हीं में मृत्यु ज़्यादा हुई है। और जो लो इम्यूनिटी वाले मरीज़ हैं, जैसे अस्थमा के पुराने मरीज़ हैं, डायबिटीज़ के पुराने मरीज़ हैं, सांस की और कोई बीमारी चल रही है, हार्ट की बीमारी चल रही है, डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, तो ऐसे लोगों में ही मृत्यु दर ज़्यादा देखी गई है और ऐसे लोगों को ज़्यादा बचाव करने की ज़रूरत है। उनको अब खुद भी, स्वयं भी और परिवार के बाकी लोगों को भी उनको ज़्यादा प्रोटेक्ट करके रखने की ज़रूरत है।
लेकिन इस चीज़ से डॉक्टर बिरला मैं पूछना चाहूँगा कि ऐसी भी बहुत सारी घटनाएं आई हैं कि एक लेडी जो काफ़ी एज की थी और उनको बहुत ज़्यादा भयंकर रूप से ये रोग लगा था और उसके बाद भी वो ठीक होकर के वापस आ गई।
जी
बिल्कुल।
तो और कुछ बच्चों को हुआ या युवाओं को हुआ, उनको नुकसान पहुंच गया, तो इसको आप क्या कहेंगे? एज का ही कोई प्रभाव है क्या?
नहीं, सकारात्मक सोच का भी बहुत प्रभाव पड़ता है। अगर हम किसी चीज़ से लड़ने की अपने मन में ठान लेते हैं तो हमारे शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है और हमें उस बीमारियों से लड़ने के लिए ताकत भी प्रदान करता है। और एक टी लिम्फोसाइट्स कहलाती हैं जिनका ज़्यादा मात्रा में बनना शुरू हो जाता है, जो बीमारी से लड़ने में सहायक होती हैं, वायरस वगैरह से लड़ने में।
मतलब सबसे पहले हम ये समझें कि हमें जीना है और मैं सुरक्षित हूँ और मुझे सुरक्षित रहना है, तो अपने आप को भावनात्मक रूप से व्यक्ति सक्षम बनाए और जो भी प्रयोग बचाव के कर सकता है वो करने चाहिए, तो उससे संभावना बनेगी।
जी।
तो क्योंकि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, तो इसलिए इसमें सावधान रहना ही सबसे ज़्यादा आवश्यक है।
जी
लेकिन डॉक्टर नीरज बताएं कि क्या कोई और सुझाव आप ऐसे देना चाहते हैं जो इस समय आवश्यक है?
महाराज जी, अपना पॉजिटिव अप्रोच तो लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी जो है कि जैसा जो अभी केस हुआ है कि किसी ने सुसाइड कर लिया, तो एक पॉजिटिव आउटलुक लाइफ के लिए और अपने आप को एक्टिव रखना सबसे ज़रूरी है महाराज जी इसमें जो है। और खान पान उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपर डाइट, प्रॉपर मैनेजमेंट, हम अपना कैसे एक्सरसाइज करें, फिज़िकल एक्टिविटी करते रहें, तो डिप्रेशन नहीं होता उससे। तो कई लोग जो बिल्कुल सोचते हैं कि हमारा अंत आ गया है या हमको बीमारी लग रही है और कुछ हो जाएगा और हम बच नहीं पाएंगे, तो वो सोचना बंद करें। बहुत लोग हैं और ये बहुत ऐसी बीमारी नहीं है जो ठीक नहीं हो सकती। अगर आप प्रॉपर चीज़ों का मेंटेन करें, हर चीज़ का बैलेंस डाइट और अपनी बैलेंस्ड अप्रोच जो भी है, जो भी आप मानसिकता अपनी अब अगर अच्छी रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने कही है, लेकिन अब ये ध्यान रखने की आवश्यकता सभी को है कि ठीक से अपना भोजन करें, पानी अच्छे से पिएं और खुली हवा में भी अगर आप जा कर के सैर कर सकते हैं, व्यायाम कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं, बिल्कुल करें, लेकिन भीड़ में जाने से बचें। और जहाँ जहाँ भी आप जाते हैं, किसी बस में चलते हैं, उसकी सीट पर बैठते हैं, उसके हैंडल को छूते हैं, तो निश्चित रूप से वहाँ अगर कुछ ऐसी चीज़ है तो वो आपको संक्रमित कर सकती है। इसलिए सैनिटाइज़र से आप अपने उतरने के बाद, बस से उतरते हैं तो अपने हाथ को साफ कर लें। और अपने घर में भी जब आप आते हैं, जैसे डॉक्टर नीरज ने भी कहा कि अपने घर के हैंडल से लेके दरवाजे के और जहाँ भी आप उठते बैठते हैं सभी को आपको स्वच्छ करना है। और एक बात डॉक्टर विमल इस बात पर जोर दे रहे थे कि हरी सब्जियां और अन्य सारी चीज़ें जो आप लोग खाते हैं उसे आप अगर अच्छे से खाते हैं और आपका शरीर जो है बीमारियों से, अन्य किसी भी चीज़ से ग्रस्त नहीं है, तो आपको समस्या आ भी जाए तो आप जल्दी ठीक हो सकते हैं और ठीक होंगे भी, ये विश्वास हमें रखना चाहिए।
जी जी
और निश्चित रूप से मैं ये समझता हूँ कि भारत जीत रहा है, हम जीतेंगे, हम लोग योद्धा हैं, लेकिन इसे बस फैलने नहीं देना, क्योंकि ये अफवाहों के साथ भी डर लोगों के दिमाग में आ रहा है और बीमारी एक दूसरे के द्वारा भी फैल रही है। तो जो भी चीज़ बाहर से हमारे घर में आती है, कोई भी चीज़ हम लेकर आते हैं या संपर्क में आते हैं, उससे हमें बचाव रखना चाहिए। अपनी साफ सफाई का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। जिस तरह से सड़क पर अगर कोई घटना घटती है तो गलती किसकी थी ये सवाल नहीं उठता, सवाल पहले ये उठता है कि जान किसकी गई, किसके द्वारा समस्या आई है, ये सवाल नहीं है। सवाल है अगर समस्या आ रही है तो बचाव क्या हो सकता है। हम अपने रक्षा तंत्र को मजबूत करें, अपने इम्यून सिस्टम को ठीक करें, अपने बचाव के लिए आपको ध्यान रखना ही होगा। आए हुए सभी डॉक्टर्स का मैं इस समय अपनी ओर से धन्यवाद भी करता हूं और इनके लिए शुभकामना भी करता हूं और आप सबके लिए भी मंगल कामना करता हूं। आप स्वस्थ रहें, सशक्त रहें, समर्थ रहें और सक्षम बने रहने के लिए अपने सकारात्मक विचारों को अपने मन में जरूर रखें और किसी भी तरह से समस्या को भी नहीं फैलने दें और अफवाहों को भी ना फैलने दें। बहुत बहुत शुभकामनाएं। फिर से हम लोग कोरोना प्रणाम मतलब नमस्ते करेंगे दूर से। धन्यवाद।